Hello everyone, welcome to my channel. kaise ho दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और I hope आप लोग अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे और सुरक्षित होंगे। सर्दियाँ तो धीरे धीरे ख़त्म हो रही है, बट यहाँ तो यार डेली धूप निकलती थी, बस आज ही ऐसा हुआ है कि धूप नहीं निकली है। बाहर मौसम बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, वरना हम लोग भी बाहर बैठ के धूप ही लेते रहते थे। और बहुत टाइम हो गया था मैंने कोई ब्लॉग नहीं शूट किया हुआ था और मतलब ये वीडियो अपलोड नहीं की हुई है। और आज हम कहीं बाहर जाने वाले हैं। बाहर क्या, थोड़ी मुझे शॉपिंग करनी है, थोड़ा बहुत सामान लेना है, तो हमने सोचा आप लोगों को भी साथ में लेके चलते हैं और देखते हैं कहाँ जाना होता है कहाँ नहीं। बट हाँ, थोड़ी सी शॉपिंग करनी है हमें। और अभी कुछ है रीज़न कि मैं बहुत खुश हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आगे आप लोगों को वीडियो में धीरे धीरे पता लगता रहेगा, मतलब पता चल ही जाएगा कि मैं क्यों खुश हूँ, क्योंकि अभी बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग आने वाले हैं, बहुत अच्छी अच्छी सी वीडियो अपलोड होने वाली हैं, क्योंकि हम लोग कुछ प्लानिंग कर रहे हैं कहीं घूमने जाने की। तो आप लोग ऐसे ही हमारे वीडियो में बने रहिएगा। और आज की वीडियो तो सिर्फ शॉपिंग के लिए ही है, मार्केटिंग हम लोग जाएंगे, देखते हैं कि क्या सामान लेना है क्या नहीं। और लेकिन आगे और भी ज़्यादा जो वीडियो आने वाली हैं वो बहुत ही अच्छी आने वाली हैं। तो आप लोगों ने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, और आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो को देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम आपसे थोड़ी देर में मिलते हैं और अभी हम रेडी हो जाते हैं। तैयार तो हम हो गए, बस चेंज वगैरह करना है, लाडो को तैयार करना है। और सुबह का हमारा काम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ब्रेकफास्ट हमने बना रखा था, बना रखा है, मतलब खा वा लिया हम लोगों ने। और लंच के लिए हमने खाना बना के रख दिया है। अभी दोपहर का टाइम हो रहा है।
तो यहाँ पे अब हम रेडी हो गए थे और हम चल रहे थे शॉपिंग करने के लिए। और यहाँ पे देखिए सर्दी जैसे वापस ही आ गई है, बिल्कुल धूप नहीं निकली, कुछ भी दोपहर का टाइम है, लग ही नहीं रहा कि ये दोपहर का टाइम है। तो यहाँ पे हम गए थे विशाल, विशाल नहीं सॉरी ये बी मार्ट गए थे। और ये है मेरा फाइनल लुक। और मैंने आज सूट डाल रखा था, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है ये सूट मेरे ऊपर। और आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मेरे पति देव को भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे ये देखिए मेरी लाडो मस्ती करते हुए और अपने पापा को पूरे बी मार्ट में इतना ये दौड़ाई हैं, इतना दौड़ाई हैं, जो चीज़ें नहीं भी लेनी थी उसको अंदर रख देना कि इसे लेना है, इसे लेना है। सारी चीज़ों को जो हम लोग सेलेक्शन करते थे, सेलेक्ट करके रखते थे, उसमें और चीज़ों को मिक्स कर देना, क्योंकि मुझे किचन के भी आइटम लेने थे और मतलब ग्रोसरी आइटम भी मेरा ख़त्म हो गया था सारा, तो मैं वो सारे सामान लेने के लिए मेनली गई हुई थी। और वैसी कुछ शॉपिंग मुझे नहीं करनी थी क्योंकि मैंने ऑलरेडी अपना शॉपिंग डन कर रखा है। और मुझे अपने लिए या तन्नू के लिए कुछ नहीं लेना था, बस पति देव के लिए लेना था, लेकिन तन्नू इतना ज़्यादा तंग कर रही थी यार, पूरे मॉल में दौड़ा रही थी, कोई चीज़ पसंद ही नहीं करने दे रही थी। और जितने सॉन्ग चलते थे तो ये डांस इनका करना, कूदना, खेलना। तो मैंने इनसे बोला कि आप अपने लिए कुछ पसंद कर लो, मैं तन्नू को देखती हूँ। ये इनके पीछे पीछे अब मैं दौड़ रही थी, मतलब खेल रही थी कि चलो ठीक है, बच्चा है, बहुत दिन बाद बाहर निकला है तो थोड़ा सा इंजॉय कर ले। और हाँ, अगर वी मार्ट आप लोगों के भी घर के पास में हो तो अभी वी मार्ट, विशाल, इन सब चीज़ों में ऑफ़र्स चल रहे हैं, क्योंकि विंटर सीज़न ख़त्म होने वाला है तो इसलिए यहाँ पे भी अब ऑफ़र चल रहा है।
यहाँ पे विंटर चीज़ों के लिए, सब चीज़ों के लिए बहुत सारे ऑफ़र चल रहे थे, thirty percent, forty percent, seventy percent, मतलब जैसे था कि आप वहाँ पे पसंद कर पाओ, समझ पाओ। तो बट ये टाइम देना पड़ता है और बहुत ही तन्नू ने हम लोगों को थका दिया था। तो यहाँ पे मैंने ये मतलब मेरे किचन के सारे आइटम हैं। लास्ट में मैं छोटी सी वीडियो डालूँगी, देखिएगा आप लोगों कि मैंने क्या-क्या लिया है। ये सारे सामान लेने के बाद मतलब फिर हम लोग बिल्कुल से ज़्यादा थक चुके थे और सबको भूख लग गई थी। तो पास में ही छोटा सा होटल या एक रेस्टोरेंट बहुत ही मतलब सुंदर है, छोटा सा क्या बहुत ही अच्छा लग रहा था मेरे को और वहाँ की सारी चीज़ें मुझे पसंद आई। तो यहाँ पे ये हुआ कि हम लोग कुछ खा पी के तब घर चलते हैं। तो ये है मेरे पतिदेव जो कि ऑर्डर करने के लिए लगे हुए थे कि देखते हैं क्या-क्या मंगवाते हैं। तो मेरे को तो सबसे पहले भूख लगी थी बहुत ही तेज़ से, तो मैंने बोला कि आप मेरे लिए सबसे पहले छोले भटूरे मंगवा दो, फिर उसके बाद आपको जो समझ में आता है वो मंगवा लेना। यहाँ पे मेरी लाडो को भूख लगी थी तो वो बता रही थी कि मुझे क्या-क्या खाना है और शॉपिंग करके सबकी हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी हो चुकी थी। यहाँ का ये बहुत ही मतलब प्यारा होटल है, यहाँ भी मैं दिखाती हूँ अच्छे से। और बहुत ही ज़्यादा शोर हो रहा था, सॉन्ग वगैरह चल रहा था, इसलिए हम वहाँ पे बात नहीं कर पाए हैं। ये है वो पूरा होटल। पतिदेव लगे हुए हैं कि देखते हैं कि क्या ऑर्डर करना है हमको। हमने तो बोला कि मेरे लिए छोले भटूरे ही ऑर्डर कीजिए, आप अपना देख लो आपको क्या। तो यहाँ पे मेरा छोला भटूरा आ गया है। तो चलिए, बहुत ही तेज़ से भूख लगी हुई है, सबसे पहले एक छोले भटूरे खा लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बने हुए थे छोले भटूरे। इन्होंने छोले भटूरे नहीं खाए, बोले मैं इसको खा लूँगा तो मेरा पेट भर जाएगा। तो मैंने जो चीज़ें ऑर्डर की है वो नहीं खा पाएंगे। इन्होंने अपने लिए खाने में ऑर्डर किया था कढ़ाई पनीर और क्या था वेज मंचूरियन राइस, तंदूरी रोटी, छोले, यही सब ऑर्डर किया था इन्होंने। बट ये सारी चीज़ें खा नहीं पाए, बहुत ही ज़्यादा चीज़ें मंगवा ली और फिर खा नहीं पाए। खा नहीं पाए तो फिर मैंने कहा खाने को वेस्ट नहीं करना चाहिए, तो फिर उसको मैंने पैक करवा दिया था। मैंने कहा पैक करवा लो आप, रात में घर पे खा लेना।
क्योंकि और मैंने तो छोले भटूरे खा लिए थे तो मेरे पेट भर गया था और ये अकेले ये सारी चीज़ें ख़त्म नहीं कर पाए थे। तो आप लोग भी हमारी वीडियो एंजॉय करिए। अगर आपको ये हमारी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पे हम लोग का खाना वाना हो गया था और अब हम लोग निकल रहे थे घर के लिए, बाहर निकल रहे थे। ये है हमारी लाडो, जो कि इनका अभी भी घर जाने का मन नहीं था बिल्कुल, जबकि थक चुकी थी। शाम का टाइम हो रहा है, ये देखिए शाम तक हो गई थी बट धूप नहीं निकला था। तो चलिए अब घर चल के आप लोगों से मिलते हैं। तो यहाँ पे घर आने के बाद ये है हमारा <laughs> किचन का सामान। तो चलिए यहाँ पे अब हम सारी चीज़ों को लगा देते हैं और रख देते हैं।
तो यहाँ पे हम किचन के ही ज़्यादा आइटम लिए थे और अपने लिए मुझे कुछ भी ज़्यादा शॉपिंग नहीं की थी, बस पति देव की की थी। तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को दिखा देंगे कि हमने क्या क्या लिया हुआ था। ये हमारे घर का सामान है। एक बार किचन का आइटम ला के रख दो तो ये दो तीन महीने तो चलते ही चलते हैं। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये देखने में बहुत सारा लग रहा है तो हम एक ही दिन में खा के या एक ही दिन में यूज़ करके ख़त्म कर देंगे। तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, ये दो तीन महीने का सामान है हमारा, काफ़ी टाइम तक चलता है। और पतिदेव डेली शॉपिंग करने नहीं जाना चाहते हैं तो हम एक बार में ही ले आके रख देते हैं ताकि काफ़ी दिनों के लिए हमारे लिए छुट्टी रहे। और तन्नू छोटी हैं तो उनके लिए भी उन इसमें कुछ आइटम हैं, तो आप लोग वीडियो के थ्रू देख ही सकते हो कि हमने यहाँ पे क्या-क्या शॉपिंग की हुई है और क्या-क्या लिया हुआ है। आ, इसमें आधे से ज़्यादा तन्नू का ही सामान था और कुछ हम लोगों का था, कुछ खाने पीने का था। तो चलिए हम आप लोगों से अब मिलते हैं थोड़ी देर में। और यहाँ पे हमारी शॉपिंग डन होती है और पतिदेव के लिए हमने क्या-क्या लिया है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाएंगे कि हमने क्या लिया है उनके लिए। और आपको अगर हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, thank you, thanks for watching, bye bye.